चंडीगढ़ से है हरियाणा और इथियोपिया लोकतांत्रिक गणराज्य के बीच व्यापार और निवेश संबंधों को मजबूत करने को लेकर सहयोग की रूपरेखा पर हस्ताक्षर किए गए। विभाग के प्रधान सचिव योगेंद्र चौधरी व इथियोपिया की राजदूत डॉक्टर तिजीता मुलुगेटा ने हस्ताक्षर किए। राज्य के विदेश सहयोग विभाग द्वारा हरियाणा इथियोपिया निवेशक आयोग की दो दिवसीय बैठक गुरुग्राम और चंडीगढ़ में आयोजित की गई। इसमें मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव डीएस टेड़ी, विदेश सहयोग विभाग के लिए सीएम के सलाहकार पवन चौधरी, महानिदेशक अनंत पांडे भी उपस्थित थे। विभाग के एक प्रवक्ता ने बताया कि विभाग द्वारा अक्टूबर 2021 में विदेश मंत्रालय के परामर्श से हरियाणा अफ्रीका कॉन्क्लेव सीजन एक आयोजित करने के लिए पहल की जा चुकी है। इस कॉन्क्लेव में इथियोपिया सहित अफ्रीका महाद्वीप के 12 देशों की उत्साहपूर्ण भागीदारी रही है। विदेश सहयोग विभाग द्वारा ये इस बार की हरियाणा इथियोपिया निवेश आयोग आयोग की मीट दो क्षेत्र के बीच एक और विशेष एवं सामायिक जुड़वा है। उन्होंने बताया कि पहले दिन 6 अप्रैल को गुरुग्राम में इथियोपिया निवेश आयोग के इचाई डेनियल टेर, टेरेसा ने नेतृत्व में सात सदस्य इथियोपिया प्रतिनिधि मंडल ने कपड़ा और परिधान के क्षेत्र में हरियाणा के व्यापार प्रतिनिधियों के साथ बातचीत की। इसके बाद 7 अप्रैल चंडीगढ़ में प्रतिनिधि मंडल के साथ भारत में इथियोपिया की राजदूत डॉक्टर तिजीता मुलुगेटा भी शामिल हुई। बैठक के दौरान हरियाणा सरकार के उद्योग और वाणिज्य विभाग के प्रतिनिधियों ने भी हरियाणा में निवेश के अवसरों और हरियाणा और इथियोपिया के बीच संभावित सहयोग पर एक संक्षिप्त प्रस्तुति दी।